बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं जावेद और आप देख रहे हो मैं YouTube channel javed tailor master। सबसे पहले नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाले बटन को प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बासानी पहुंचती रहे। तो दोस्तों, पहले की तरह आज मैं आपको सिखाऊंगा kurta cutting करने का तरीका। तो पैमाइश आप भाइयों के सामने है, इसकी लंबाई इकतालीस तीरा अठारह और बाजू साढ़े बाईस छत्तीस छाती है, इसकी कमर साढ़े तैंतीस, बहन इसके ऊपर मैंने लगाना है साढ़े सोलह और इसके बाद इसका घेरा भी इसके साथ ही है। तो दोस्तों, सबसे पहले मेरे पास ये छोटे अर्ज़ वाला सूट है। तो पहले कई वीडियो में छोटे अर्ज़ के ऊपर बना चुका हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाजमी देखना, इसमें आपका बहुत फ़ायदा होगा। तो सबसे पहले इसकी मैं लेंथ लूँगा। तो लेंथ लेने का तरीका ये है कि अगर आपकी लंबाई, मेरे सूट की लंबाई इकतालीस है तो इसके अंदर मैं तीन इंच ऐड करूँगा। तो इसको डबल करके उतारना पड़ेगा क्योंकि सिंगल बार में इसका घेरा नहीं निकलेगा, डबल करके पीस उतारूँगा। इकतालीस लंबाई और मैंने चौतालीस पे इसको कट करना है और डबल करके पीस उतारना है। जी, आपके सामने मैं इसको डबल कर रहा हूँ। तो जो खुली साइड है वो दूसरी तरफ है और बंद साइड मैंने अपनी तरफ की हुई है। इसको डबल करके मैं उतार लूँगा। तो इससे मैंने अभी आप अपना घेरा निकालना है। इस पीस से मैंने अपना घेरा देखना है कि मेरा घेरा कितना है। इस तरह करके मैं इसको बिछा के इससे घेरे की पैमाइश लूँगा। तो मेरे सूट का घेरा बाईस, बाईस मैंने तैयार करना है। तो इसको मैंने बाईस मैंने तैयार करना है छाती की मदद से, यानी कि छाती छत्तीस है तो इसका घेरा बाईस बनता है। तो मैंने एक इंच इजाफी कट करना है, इसको एक इंच इजाफी कट करना है, यानी कि बाईस है तो तेईस पे कट करूँगा, तो एक इंच मार्जिन के लिए। तो छाती की मदद से मैंने आपको बताया कि इसका छाती की मदद से घेरा बाईस आता है। छाती इसकी छत्तीस है तो छत्तीस का हाफ करके अठारह किया, तो अठारह में मैंने चार इंच ऐड किया। फार्मूले के हिसाब से मैंने चार इंच ऐड किया तो बन गया बाईस और इसका घेरा बाईस इंच है। तो इसी तरह मैं इसको प्रेस कर कर लूँगा और अच्छे तरीके से बिछा लूँगा। तो इसकी लंबाई आपके सामने है। तो सबसे पहले इस इसका हले की कटिंग करते हैं। ऊपर इसकी निशान का सीधा निशान लगा लेना हमने। उसके बाद इसके ऊपर हमने बैंड लगाना है।
उस हिसाब से इसकी हाले की कट cutting करेंगे हम। तो चूँकि इसका ऊपर हमने साढ़े सोलह बैन लगाना है तो इसके इसलिए इसको हम अढ़ाई से दो सूतर ऊपर यानी कि पौने तीन इंच पे हाला कट करेंगे नीचे की तरफ। तो जो तीरे वाली साइड है उस साइड से हम सवा दो इंच, जो तीरे वाली साइड है सवा दो इंच और नीचे वाली तरफ पौने तीन इंच। तो तीरा इसका अठारह इंच है दोस्तों, तीरा इसका अठारह इंच है। तो दो सूतर कम कट cutting करूँगा, इसका जो फ्रंट है उसको दो सूतर कम cutting करूँगा, क्योंकि अठारह है तो दो सूतर मैंने कम cutting किया है। ये दो सूतर का मैं निशान पीछे की तरफ लगाया। अढ़ाई इंच इसको मैं लूजिंग दे रहा हूँ, अढ़ाई इंच नीचे की तरफ, कंधे वाली साइड से अढ़ाई इंच इसको मैंने लूजिंग दी है। तो इसकी छाती छत्तीस इंच है और कंधा उस हिसाब से मैंने बताया था कि कंधा इसका किस्सा निकालना है। तो आप छाती का चौथा हिस्सा लेके आधी इंच फिटिंग के लिए और नॉर्मल फिटिंग के लिए पौनी इंच कम कर सकते हैं। यानी कि अगर फिटिंग वाला होता तो फिर मैंने साढ़े आठ इसको कंधा डालना था। अभी ये लूज़ मांग रहा है तो मैंने इसको पौने नौ पे कंधा डाल रहा हूँ उसका, इसका कंधा मैं पौने नौ पे डाल रहा हूँ, ये लूज़ मांग रहा है थोड़ा सा। अगर फिटिंग मांगा मांगता तो फिर मैंने साढ़े आठ पे इसका कंधा डालना था। तो इस इसी तरह मैंने छाती का नौ इंच पे निशान चौथा हिस्सा लगाया है, छाती की तरफ से चौथा हिस्सा। और जो मैं आपको बताता रहता हूँ कि अगर छत्तीस है तो चार इंच ऐड किया, इसी तरह मैं इसको दो इंच आगे कर रहा हूँ। ये इसका बाईस इंच घेरा तैयार हो गया। ये फिटिंग के लिए मैंने डेढ़ इंच का निशान लगाया है, तो आप इसको इंच पे लगा सकते हो, पौने इंच पे लगा सकते हैं, वो कस्टमर के हिसाब से। तो इसी तरह इसको बाईस मैंने घेरा तैयार करना है, तो यहाँ से बाईस से दो सूतर ज़्यादा मैं कट करूँगा मार्जिन के लिए, दो ढाई सूतर ज़्यादा cutting करूँगा, बाईस के बाईस के ऊपर रखूँगा दो ढाई इंच। तो इधर से भी मैंने चेस्ट वाली जगह से भी इसी तरह किया। तो दोस्तों आज मैं आपको एक और आपके साथ बात शेयर करूँगा। कमर के जो कमर होती है ना, जो उसका तरीका है, कमर की फ़िटिंग करने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। कमर जो है उसको उसका चौथा हिस्सा लेके उसके अंदर कितन जितना ऐड करना होता है वो भी मैं आपको सिखाऊंगा। छाती में तो मैंने आपको बताया, काफ़ी दफ़ा बताया कि मैंने छाती में अगर छत्तीस सौ चार इंच ऐड किया तो उसको घेरा निकल आएगा। फिटिंग के लिए, लूजिंग के लिए पाँच इंच ऐड करना चाहिए। इसी तरह हमारी छात जो कमर है वो तैंतीस है, तो तैंतीस का चौथा हिस्सा लेके हमने हमने इसके अंदर अढ़ाई इंच ऐड करना है, यानी कि कमर वाली जगह से हमने अढ़ाई इंच ऐड किया। तो यहाँ से साढ़े इक्कीस साढ़े इक्कीस तैयार होगा कमर वाली जगह से, और नीचे से ये बाईस तैयार होगा। ये साढ़े इक्कीस, यानी मैंने इधर से अढ़ाई इंच। अगर दोस्त दोस्तों अगर आप कमर के हिसाब से भी कटिंग कर, कर सकते हैं। जो कस्टमर की कमर है, ये kurta cutting है, इस पर कमर कमर की भी कट जो होती है फिटिंग लाजमी होती है। काफ़ी दोस्त जिस तरह शर्ट पहनते हैं इस तरह कोशिश करते हैं कि हमारा कमीज़ फिट आए, उसके लिए कमर का फिट फिटिंग में लाना लाजमी होता है। तो इसका मैंने पौने नौ इंच कंधा तैयार किया, अढ़ाई इंच मैंने यहाँ से नीचे लूजिंग दी थी, आपको मैंने बताया था अढ़ाई इंच हम देते हैं, अढ़ाई से पौने तीन इंच। जो गुम सिलाई वाला होता है उसको हम दो इंच पे देते हैं, यानी कि तीरे के बगैर वाला। तो सवा दो मैंने इस साइड से रखा था, तीरे वाली साइड से, और पौने तीन इंच मैंने नीचे गहराई दी थी इसको। दोस्तों आपने भी इसी तरह करना है। तो बैन की मैं गुलाई कर रहा हूँ आपके सामने, हाले की जो होती है ना बैन की वो गुलाई करनी होती थोड़ी सी। तो ये ये कंधे की मैंने आपके सामने बग़ैर फर्मे के, बग़ैर फर्मा यूज़ किया मैंने इसको, इसका जो है ना आर्मोल निकाल लिया है। तो आप इसी तरह निशान लगा के आर्मोल की कटिंग कर सकते हैं। दोस्तों कटिंग करने का बहुत आसान तरीका है, ये बहुत आसान तरीका है। इसके ऊपर कस्टमर बिल्कुल मुतमईन होता है और हम भी मुतमईन हैं इंशाअल्लाह इसके ऊपर। कटिंग करने के हर हर टेलर का, हर मेरे भाई का, उस्ताद कराम का सब अलग तरीक़ेकार होता है। तो हमारा तरीका ये है। तो इंशाअल्लाह हम इसके ऊपर बहुत मुतमईन हैं और हमारा कस्टमर भी मुतमईन है इसके ऊपर। ये पौने नौ इंच इसका आर्मोल तैयार हो गया। तो आप इसको अगर थोड़ा कम है तो इसको ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो दूसरी बात, जितना मैं इसका बाजू का जो है ना आर्मोल कटाई करूँगा ना, कंधा कटाई करूँगा, वो इंशाअल्लाह इसके ऊपर फिट आएगा, कहीं खिंचाव नहीं पड़ेगा, कहीं कोई मसला नहीं, इंशाअल्लाह फिट आएगा। आला छोटा बड़ा ये कंधे का प्रॉब्लम इंशाअल्लाह मेरी कटिंग में ये सब कुछ नहीं होता। अब मैंने इंची इधर से बैक रखना होता है ज़्यादा, और जो इसका तीरा अठारह है तो मैंने इसको एक इंच इसके अंदर ऐड करके अठारह का उन्नीस मैंने बैक रखना है इसका। दोस्तों मैंने आपके सामने फ्रंट का दो सौ कम कटिंग करता हूँ, तो इधर से आप मैंने सवा इंच इसको सवा इंच पे निशान लगाया बैक के ऊपर। दोस्तों दूसरा मेरी वीडियो को स्किप किए बगैर देखें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा और नया सीखने वालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद वीडियो है। दोस्तों कटिंग और स्टिचिंग की मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर काफ़ी वीडियो हैं और इसी तरह मैं इंशाल्लाह अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करता रहूँगा और आप मेरे साथ रहिए।
और नया नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और घंटी वाले बटन को प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। मैंने इधर से एक इंच रखा है और इधर से सवा इंच। तो अभी मैं इसकी जो ये कटिंग कर, साइड की कटिंग करके आपको तीरे के जो और बाजू का तरीक़ेकार भी बताता हूँ। वीडियो को स्किप मत की करें, वीडियो को या लाइक भी करें। दोस्तों, आपकी कटिंग में कोई मसला है तो मैं, मुझे कमेंट में ज़रूर मेरे साथ शेयर करें। दोस्तों, इसकी लेंथ मैंने आपको इकतालीस इंच बताई बताई थी, तो इसके बाद मैंने इसके अंदर डेढ़ इंच ऐड किया है क्योंकि ये मैंने इसको सीधा दामन, अगर गोल दामन होता तो मैंने इसके अंदर एक इंच ऐड करना था, तो अभी ये सीधा दामन है, इसके अंदर मैंने डेढ़ इंच ऐड किया है। तो इकतालीस को मैंने साढ़े बैतालीस पे कट किया है। तो ये मैंने साइड के निशान आपके सामने लगाए हैं। मैं हर वीडियो में आपको बताता रहता हूँ कि पहला निशान पाँच पे, दूसरा बार सात पे लगाना होता है, इनके जेब वाला, और नीचे वाला चार पे होता है। इस तरह टोटल इसका सोलह इंच होता है, ये बड़ी पैमाइश के लिए। तो बारह इंच पे मैं पट्टी का निशान लगाता हूँ। इसी तरह मैंने कमर से ढाई इंच लिया था और ऊपर से मैंने दो इंच, आपके सामने दो इंच लिया था, और बैक की तरफ मैंने सवा इंच। ये छाती की मदद से आज मैंने आपको छाती की मदद से कटिंग करने का देखा और कमर वाली जगह से उसके कितना, उसका क्या हिसाब है वो भी मैंने आपको बताया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं कुछ और अच्छी टिप्स आपको बताऊंगा। तो ये अभी पौने नौ इंच पे मैंने इसका बाजू का कंधा काट करना है। अभी इसका मैं बाजू का कंधा काट करने लगा हूँ। तो मैंने दोस्तों मैंने आपको दिखाया कि उधर से मैंने पौने नौ रखा है, तो इधर से भी मैं पौने नौ ही कट करूँगा। ये निशान मैं सीधा निशान लगा लूँगा। उसके बाद मैं इसको भी अढ़ाई इंच, ये अढ़ाई इंच लूज़ रखूँगा इस बाजू की। काफ़ी दोस्त पौने तीन इंच तक जाते हैं, साढ़े तीन तक जाते हैं, तो हमारा तरीक़ेकार अढ़ाई इंच है। तो इसके बाजू की लेंथ जितनी हो और जितना चौड़ा आपने कफ लगाना हो उस हिसाब से इंची टेप को ऊपर आपने ले जाना है और बाजू में आधी इंच ऐड करके आधी इंच ज़्यादा लंबाई में कट करना होता है आपने।
ठीक इसी तरह जिस तरह मैं इसकी कटिंग कर रहा हूँ। तो इसका कफ मैंने नौ इंच लगाना है, कफ इसके ऊपर नौ इंच, तो मैंने इसको आगे से साढ़े पाँच रखा है। अगर मैं इसको कफ में प्लेट नहीं डालना चाहता तो मैं इसको आध इंच कम करूँगा, यानी कि इसको मैं पाँच इंच रखूँगा, क्योंकि इसके अंदर मैंने प्लेट नहीं डालना। तो अगर आपने प्लेट डालना है, प्लेट वाले कफ हैं बाजू हैं, तो उसके अंदर आपने साढ़े पाँच रखना है, नौ कफ वाले, नौ कफ लगाने हैं। तो अभी इसको मैंने प्लेट नहीं डालनी, इसलिए मैंने आध इंच कम कट किया है। मैं इसको पाँच पाँच इंच पे मोरी काट कर रहा हूँ। और बाजू की जो इस तरह हमारा ये स्टाइल है कटिंग का, ऊपर से आर्मोल की वाली जगह से। दोस्तों इस तरीके को फॉलो करो, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। ये चाक पट्टी वाला काट है वो भी मैं लगा रहा हूँ, ये पौने छः इंच पे लगा रहा हूँ। हमारी जो कैंची का हिसाब है वो पौने छः पे है, तो मैंने मैंने उसके उसी के हिसाब से कट कर लिया। मुख्तलिफ कस्टमर के साइज़ के हिसाब से चाक पट्टी कट करते हैं। छः इंच तक, सवा छः तक जाते हैं, पाँच से लेके सवा सवा छः इंच तक। तो हमने अपने कस्टमर के हिसाब से चाक पट्टी कट की है। दोस्तों एक बाजू मैंने काट किया था और दूसरा बाजू बाकी के पीस के ऊपर बिछा के मैं काट करूँगा। दोस्तों इस तरह कटिंग करके आप अगर छोटे हाथ में आपका सात मीटर का सूट है तो इंशाल्लाह इस तरह कटिंग करके जिस तरह मैं कर रहा हूँ, इकतालीस लंबाई, शलवार की भी लंबाई इकतालीस हो और घेरे का जितना हिसाब हो बाईस तेईस पच्चीस तक, आप छः मीटर में भी सूट तैयार कर सकते हैं, छोटे हाथ का जो सूट है। तो इसी तरह हमने बाजू इसका कट किया है। तो अभी मैं आपको तीरा इसका कट करके बताऊंगा। बाजू का, बाजू की समझ आपको आ गई होगी और इसके बाद मैं आपको तीरा कटिंग करने का तरीका बताऊंगा और इसके ऊपर तीरा एडजस्ट करके दिखाऊंगा, तीरा का साइज़ क्या कटना चाहिए, किस तरह कटना चाहिए। और अभी इसका उन्नीस मैंने रखा था बैक से, उन्नीस इंच बैक पे है, क्योंकि तीरा इसका अठारह है तो मैं एक इंच एक्स्ट्रा काट कर रहा हूँ। ये उन्नीस पे मैंने निशान लगा लिया। साढ़े तीन मैंने कंधे वाली साइड से और हाली वाली साइड से सवा तीन।
और ये पौने तीन इंच जो मैं नीचे की तरफ गहराई दी थी इसकी, पौने तीन इंच गहराई दी थी ये। इसी तरह मैं इसको पौने तीन इंच पे गहराई दूंगा, इस गहराई के मुताबिक पौने तीन इंच। ये इसकी चौड़ाई मैंने पाँच इंच रखी है। तो इसके ऊपर मैंने बैल लगाना है, थोड़ी सी हल्की सी गुलाई दूंगा इधर से भी, और सीधा कट करूँगा। इसके बाद इस तरफ से थोड़ा सा बैर आधी इंच, आधी इंच तकरीबन आधी इंच से थोड़ा सा कम बाहर निकालूंगा। ये तीन सूतर का फ़र्क है, आधी इंच तीन सूतर का। तो इस तरह करके आपने तीरे को बैर की तरफ कट करना है, सीधा कट नहीं करना। और इस तरह आपका जो सूट है उसके ऊपर तीरा बिल्कुल एडजस्ट आएगा, फिट आएगा, तो आपकी बॉडी के ऊपर भी फिट आएगा इंशाल्लाह। ये देखो इस तरह रखा, दबा नीचे मैंने छोड़ के रखा हुआ है। तो इस तरह इसको ऊपर उल्टा करें, ये देखें ये बिल्कुल परफेक्ट आया है। दोस्तों आपने भी इस तरह तीरे को कट करना है, इंशाल्लाह फिट आएगा। अगली वीडियो तक मुझे दे इजाज़त।